वही बात हम करें हैलोएरीन्स के मामले में। इस मामले में देखिए हमारे पास होता है ऑर्थो, मेटा और पैरा, ये तीनों समावयवी हैं। तो देखिए तीनों केस में क्या हो रहा है, जब हम बात करते हैं पैरा की, तो पैरा में क्या हो रहा है कि ये स्थिति होती है पहले और चौथे के मध्य। इनमें क्या होता है, सममिति होती है। सममिति होने से ये लेटिक्स फॉर्मेट में अच्छे से फिट हो पाते हैं, क्रिस्टल में बहुत अच्छे से फिट होते हैं, जिससे इन्हें अलग करने के लिए बहुत अधिक ऊर्जा की जरूरत पड़ेगी। तो जब हम बात करते हैं ऑर्थो, मेटा और पैरा की, तो पैरा जो समावयवी होते हैं इनका क्वथनांक हमेशा अधिक होगा। चलिए और क्या फैक्टर अफेक्ट करते हैं, तो देखिए नेक्स्ट कि अगर आप हैलोजन्स की संख्या बढ़ाते गए तो हैलोजन्स की संख्या बढ़ने से भी क्या होगा, क्वथनांक बढ़ता जाता है। कारण क्या होगा, कारण इनका यही है, जैसे जैसे हम हाइड्रोजन को हटा रहे हैं और हैलोजन्स को डालते जा रहे हैं तो इनका द्रव्यमान भी क्या है, बढ़ते जा रहा है। और मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे द्रव्यमान बढ़ता जाएगा इनका क्वथनांक भी क्या होगा, बढ़ते जाएगा। चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो हम बात कर रहे हैं C H three C L की। यहाँ पे देखिए इसका क्वथनांक है माइनस ट्वेंटी फोर डिग्री सेंटीग्रेड। अब इसमें से एक और हाइड्रोजन हटा दें और हैलोजन्स को ऐड कर दें तो ये हो जाएगा C H two C L two. इसका क्वथनांक देखिए कितना हो रहा है, 40 डिग्री सेंटीग्रेड। अब बात करें क्लोरोफॉर्म यानी C H C L three की। यहाँ क्लोरीन की संख्या बढ़ने से हमारा जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 61 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। वहीं बात करें कार्बन टेट्राक्लोराइड CCl4, इसका देखिए क्वथनांक कितना हो गया है, 77 डिग्री सेंटीग्रेड। तो क्वथनांक को ये सारे फैक्टर क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। या हम इन्हें शॉर्ट में समझें कि अगर आणविक द्रव्यमान बढ़ रहा है तो भी क्वथनांक क्या होगा, बढ़ेगा। जितना ध्रुवता बढ़ते जाएगी क्वथनांक बढ़ेगा, जितना इनमें आकर्षण बढ़ते जाएगा, अंतराणविक आकर्षण, जैसे द्विध्रुव और द्विध्रुव की बात कर रहे थे हम और वंडरवॉल आकर्षण की बात, तो इन तीनों कारण से इनके क्वथनांक क्या होंगे, बढ़ते जाते हैं। क्वथनांक को समझने के बाद चलिए इसकी प्रैक्टिस करते हैं। हम कुछ एक प्रश्न को समझते हैं। पहला प्रश्न देखिए, मान लो हमने लिया है normal butyl bromide, isobutyl bromide और टर्सरी ब्यूटिल ब्रोमाइड। तो इनके क्वथनांक में हमें ये बताना है कि किसका क्वथनांक अधिक होगा, इसका क्रम बताना है, साथ ही साथ हम हमें ये भी बताना है ऐसा क्यों। तो चलें बना के देखते हैं।
तो पहले आप क्या करेंगे, एक आप आ, हमने देख लिया है कि किस प्रकार संरचना बनानी है, नामकरण सभी सीखा है हमने। तो पहले हम आ, स्वयं क्या करेंगे, संरचना बनाकर देखेंगे। चलिए तो संरचना बनाते हैं नॉर्मल ब्यूटिल ब्रोमाइड की, फिर बनाएं आइसोब्यूटिल ब्रोमाइड और टर्सरी ब्यूटिल ब्रोमाइड। जब यहाँ पे हम संरचना बनाते हैं तो हमें ये क्लियर दिख रहा है कि जो नॉर्मल ब्यूटिल ब्रोमाइड है इसमें एक के बाद एक कार्बन जो है, चार कार्बन हमारे जुड़ते जा रहे हैं। जबकि वही बात हम जब करते हैं टर्सरी ब्यूटिल ब्रोमाइड की, तो यहाँ पे हमें बहुत सारी श्रृंखलाएं देखने को मिलती है। अब इससे होगा क्या, तो जब नॉर्मल ब्यूटिल ब्रोमाइड बन रहा था तो यहाँ क्या हो गया कि पृष्ठ का क्षेत्रफल अधिक था। पृष्ठ का क्षेत्रफल अधिक होने से जो इनके अंतराण्विक आकर्षण है, जैसे वंडरवॉल आकर्षण है, ये सब क्या है, अधिक है। तो ये अधिक होंगे तो क्वथनांक भी क्या हो जाता है, अधिक होगा। लेकिन जैसे जैसे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ शाखाएं बढ़ा रहे हैं, तो क्वथनांक क्या होगा, कम होगा। तो इसका सही जो जवाब हम समझ सकते हैं वो ये है कि सबसे ज़्यादा यहाँ पे क्वथनांक होगा नॉर्मल ब्यूटिल ब्रोमाइड का, फिर आइसोब्यूटिल ब्रोमाइड का, और सबसे कम जो क्वथनांक है वो टर्सरी ब्यूटिल ब्रोमाइड का होगा। क्लियर है? चलिए एक प्रश्न और हम देखते हैं अपनी प्रैक्टिस के लिए। चलिए, हमें क्या है कि कुछ एक यौगिक दिए गए हैं, मान लो हम ले रहे हैं ब्रोमोमेथेन, ब्रोमोफॉर्म, क्लोरोमेथेन और डाइब्रोमोमेथेन। इन्हें हमें व्यवस्थित करना है इनके बॉइलिंग पॉइंट के बढ़ते क्रम में। इसी का एक और प्रश्न ले लें, one chloropropane, isopropyl chloride, one chlorobutane. चलिए इसे हल करते हैं। तो पहले हम क्या किए, सभी संरचनाएं बना लेते हैं। अब देखें कि मेथिल क्लोराइड ले ले रहे हैं, मेथिल ब्रोमाइड है, तो हमने देखा था कि जैसे जैसे हम आवर्त सारणी में नीचे की ओर आते हैं, परमाणु द्रव्यमान क्या हो रहा था, बढ़ रहा था। तो क्लोरीन और ब्रोमीन की अगर तुलना कर रहे हैं तो ब्रोमीन का परमाणु द्रव्यमान अधिक होगा। ठीक, अब हमारे पास कुछ एग्जाम्पल ऐसे हैं इसमें जिसमें ब्रोमीन की संख्या बढ़ते जा रही है, तो जितना ब्रोमीन की संख्या बढ़ते जाएगी इनका द्रव्यमान भी क्या होगा, बढ़ते जाएगा। तो इसी बेसिस पे हम इसे बना सकते हैं। तो सबसे कम द्रव्यमान जो होगा वो किसका होगा, ये होगा हमारा C H three C L का। इसके बाद होगा C H three B R, फिर C H two B R two और C H B R three. कारण स्पष्ट है, जैसे जैसे आणविक द्रव्यमान बढ़ता जाएगा इनका क्वथनांक भी क्या होगा, बढ़ता जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। यहाँ देखिए कि हम कौन सा वाला लॉजिक लगाएंगे कि जैसे जैसे शाखा बढ़ती जाती है इनका क्वथनांक क्या होगा? कम होते जाएगा। देखिए बात करें, यहाँ हमें एग्जाम्पल मिला है वन क्लोरोप्रोपेन, आइसोप्रोपिल क्लोराइड और वन क्लोरोब्यूटेन। यहाँ देखिए कि शाखा होने के कारण जो आइसोप्रोपिल क्लोराइड है इसका क्वथनांक कम होगा। तो हमें ये ध्यान रखना है कि किन-किन टॉपिक में हमें क्या-क्या कॉन्सेप्ट लगाकर इसे हल करना है। अभिक्रिया तो नाभिक स्नेही क्या हुए? ऐसे ग्रुप जिनके पास इलेक्ट्रॉनों की संख्या बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण वो ऐसी जगह में आक्रमण करते हैं जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की संख्या कम होती है और धन आवेश बहुत अधिक होता है। इन्हें हम कहते हैं नाभिक स्नेही। यहाँ दूसरा शब्द जो है प्रतिस्थापन, तो इसके लिए समझिए कि ये जो कार्बन है, कार्बन जो हमारे एल्किल हैलाइड का कार्बन है, इसमें चार तरफ से आप बंध देख रहे हैं, एक बंध हैलोजन के साथ है और तीन बंध किसके साथ है? हाइड्रोजन के साथ। यहाँ हमने पहले ही समझ लिया है कि कार्बन और हैलोजन का जो बंध होता है वो हल्का सा आंशिक क्या है, वो ध्रुवीय होता है। कारण हमने देखा ही था कि हमारा हैलोजन जो है उसकी विद्युत ऋणात्मकता बहुत अधिक होती है। विद्युत ऋणात्मकता अधिक होने के कारण हैलोजन्स क्या करते हैं, साझे के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं और वो वहां से चले जाते हैं। हैलोजन्स के जाने के बाद उनकी जगह पर हमारे ये जो नाभिक स्नेही है आकर आक्रमण करते हैं और बंध का निर्माण करते हैं। तो इस प्रकार की अभिक्रिया को हम कहते हैं नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। अब ये जो अभिक्रिया है इसमें हमने ये समझ लिया है कि एक नाभिक स्नेही आएगा, पर अभिक्रिया की जब हम डिटेल में जाते हैं तो ये अभिक्रिया दो प्रकार की है, एस एन वन और एस एन टू। चलिए धीरे-धीरे हम आगे बढ़ते हैं, क्या है एस एन वन और एस एन टू। पहले बात रखते हैं हम एस एन वन के बारे में। एस एन वन क्या है? नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। वन यहाँ पे जो है ये, अ, इसकी बलगतिकी से आया है कि अभिक्रिया की जो दर है इसके बारे में हम जब डिटेल में जाएंगे तब हमें समझ आ रहा है कि ये एक आणविक अभिक्रिया है। चलिए समझते हैं क्या है ये। तो देखिए क्या होता है कि जो हमारे नाभिक स्नेही है वो किस प्रकार आक्रमण कर रहे हैं, ये बहुत महत्व रखता है। जैसे ही वहाँ से हमारा हैलाइड हटता है तो कार्बन के ऊपर एक आवेश आ जाता है जो है धन आवेश।
इस धनावेशित कार्बन को हम क्या कहते हैं? कार्ब कैटायन। कार्बन है इसलिए कार्ब, धन आवेश के कारण इसका नाम हुआ कार्ब कैटायन। ये कार्ब कैटायन पे जब भी कोई नाभिक स्नेही आक्रमण करेगा तो हमें अलग-अलग प्रकार के उत्पाद मिलेंगे, क्योंकि हमारे पास तो बहुत सारे नाभिक स्नेही होते हैं। ये आकर आक्रमण करेंगे और हमें अलग-अलग प्रकार के उत्पाद देते हैं। तो इस अभिक्रिया की मदद से हम क्या करते हैं कि हम एल्किल हैलाइड से अलग-अलग उत्पाद बना सकते हैं। चलिए, अ, हमारे पास बहुत सारे ऐसे नाभिक स्नेही हैं जो अभिक्रिया करते हैं और हमें उत्पाद देंगे। चलिए इनके बारे में चर्चा करते हैं।
चलिए, आप यहाँ स्क्रीन में देख पा रहे होंगे कि बहुत सारे हमारे पास नाभिक स्नेही है, इनके साथ कैसे क्रिया होगी और किस प्रकार के उत्पाद बनते हैं। आ, पहला हमारे पास अभिकर्मक है NaOH और KOH। यहाँ देखिए नाभिक स्नेही का कार्य करेगा OH, यहाँ ऑक्सीजन के ऊपर एकाकी इलेक्ट्रॉन है। ये जब एल्किल हैलाइड से अभिक्रिया करते हैं तो हमें उत्पाद के रूप में प्राप्त होगा अल्कोहल। अभिक्रिया कुछ इस प्रकार होगी, R B R plus K O H, ये हमें देंगे C two H five O H अगर आपने एथिल ब्रोमाइड लिया है, प्लस के बी आर. इसी प्रकार अब देखें दूसरा अभिकर्मक, हमारे पास दूसरा अभिकर्मक है एच टू ओ। जल में OH जो है वो नाभिक स्नेही की तरह व्यवहार करता है। ये जब अभिक्रिया करता है तो हैलोजन को हटाकर, अ, वहां पे OH ऐड हो जाएगा, जिससे हमें, अ, उत्पाद के रूप में क्या मिलेगा, अल्कोहल ROH। इसी प्रकार हम बात करें एल्कोक्साइड, जैसे यहाँ हम देखें NaOR, इसमें OR जो है ये नाभिक स्नेही है, ये अभिक्रिया करते हैं और हमें मिलेगा ईथर ROR। ये बहुत प्रचलित, अ, अभिक्रिया है जिसे हम कहते हैं विलियमसन संश्लेषण। आगे देखते हैं हम, अ, हमारा अभिकर्मक है सोडियम आयोडाइड NaI। इसमें नाभिक स्नेही के रूप में है आयोडीन, जिसे हम आयोडाइड के रूप में लिखे हैं। ये अभिक्रिया करता है तो हमें मिलेगा एल्काइल आयोडाइड। इसी प्रकार नेक्स्ट देखिए अमोनिया NH3। Ammonia कई तरीके से अभिक्रिया करेगा। यहाँ पे, अ, नाइट्रोजन जो है इसके पास एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म है, ये आसानी से अभिक्रिया करता है।
और उत्पाद के रूप में हमें देगा आर एन एच टू जो है प्राथमिक एमीन। जैसे मैंने अभी कहा था ये बहुत प्रकार से अभिक्रिया करेगा। नेक्स्ट देखिए आर एन एच टू यही हमारा आ, जो एमीन ग्रुप है अभिक्रिया करता है और यहाँ उत्पाद देगा R N H R dash जिसे हम कहते हैं द्वितीयक एमीन। नेक्स्ट देखिए यही द्वितीयक एमीन जब अभिकर्मक के रूप में उपयोग किया जाता है तब ये उत्पाद देगा आर थ्री एन। तीन प्रकार के एल्किल ग्रुप है, ये समान भी हो सकते हैं और अलग-अलग प्रकार के भी। इसे हम कहेंगे तृतीयक एमीन। आगे देख रहे हैं हम सारणी में पोटेशियम साइनाइड KCN, KCN में CN जो है साइनाइड जो है ये लिगेंड के समान व्यवहार, साइनाइड जो है ये नाभिक स्नेही है, ये अभिक्रिया करेंगे और हमें देंगे एल्किल साइनाइड। इसके बाद हम देखते हैं सारणी में सोडियम, इसके बाद हम देखते हैं सिल्वर साइनाइड AgCN। AgCN जो है नाभिक स्नेही है, ये अभिक्रिया करता है। यहाँ देखिए नाइट्रोजन जो है ये इलेक्ट्रॉन दान करेगा और ये कार्बन से जुड़ता है एल्किल ग्रुप के कार्बन से, इसलिए यहाँ पे हम इसे आइसोनाइट्राइल कहेंगे, जिसकी चर्चा हमने की थी कि किस प्रकार नाभिक स्नेही होते हैं। ये एक उभयधर्मी नाभिक स्नेही है। इसी का एक और एग्जाम्पल देखें KNO2। यहाँ पे NO2 group भी उभयधर्मी नाभिक स्नेही है। ONO यहाँ पे नाभिक स्नेही है। ऑक्सीजन ही एल्किल ग्रुप को बंध निर्माण करवा रहा है। उत्पाद होगा एल्काइल नाइट्राइल। इसी प्रकार AgNO2, यहाँ देखेंगे हम कि ऑक्सीजन जो है ये, यहाँ हम देखते हैं कि नाइट्रोजन जो है एल्किल ग्रुप से जुड़ता है, तो हमें जो उत्पाद मिलेगा वो होगा नाइट्रो एल्केन। इसमें हम नेक्स्ट अभिकर्मक देखें R C O O A G। इस अभिकर्मक में नाभिक स्नेही है आर सी ओ ओ, जो अभिक्रिया करके R C O O R ester बनाता है। चलिए आगे देखें lithium aluminium hydride L I A L H four, इसमें एच आई नाभिक स्नेही है, ये अभिक्रिया करके हमें हाइड्रोकार्बन एल्केन देगा। आगे देखें आर ओ एच एल्कोहल, इसमें नाभिक स्नेही का कार्य कर रहा है आर माइनस एल्काइल ग्रुप, ये अभिक्रिया करके हमें हायर एल्केन देते हैं।
CH3, CH2, CH2, CH2Br अथवा CH3, CH2, CHBr, CH3। यहाँ देखिए CH3, CH2, CH2, CH2Br ये एक प्राथमिक एल्किल हैलाइड होने के कारण इसमें क्या होगी, त्रिविम बाधा उत्पन्न नहीं होती, तो ये आसानी से क्या करेगा, SN2 अभिक्रिया करता है। दूसरा युग्मक है CH3, CH2, CHBr, CH3 अथवा CH3, C CH3 twice Br। यहाँ CH3, CH2, CHBr, CH3 क्योंकि ये द्वितीयक एल्किल हैलाइड है जो कि तृतीयक एल्किल हैलाइड की तुलना में अधिक तीव्रता से क्या करेगा, SN2 अभिक्रिया करता है। वहीं हम बात करें तीसरे युग्मक की CH3, CH, CH3, CH2, CH2Br अथवा CH3, CH2, CH, CH3, CH2Br। इस युग्मक में CH3, CH, CH3, CH2, CH2Br इसमें प्रतिस्थापी मेथिल समूह के हैलाइड से दूर होने के कारण त्रिविम बाधा क्या होगी, कम होगी, अतः ये भी SN2 अभिक्रिया के वेग यहाँ पे अधिक होंगे। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देखें। हैलोजन यौगिक के निम्न युगलों में से कौन सा यौगिक तीव्रता से SN1 अभिक्रिया करेगा? पहला है और दूसरा। चलिए देखें, पहले में क्योंकि यहाँ पे तृतीयक कार्बोकैटायन का स्थायित्व तो अधिक होता है, इस कारण से तृतीयक एल्किल हैलाइड की अभिक्रियाशीलता SN1 अभिक्रिया के लिए द्वितीयक एल्किल हैलाइड से अधिक होती है। वहीं दूसरे युग्मक में आए CH3, CH2, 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 CHCl, CH3, क्योंकि प्राथमिक कार्बोकैटायन की तुलना में द्वितीयक कार्बोकैटायन का स्थायित्व अधिक होता है, इस कारण से यहाँ भी SN1 अभिक्रिया अधिक होगी।
हमने अभी देखा कि बहुत सारे ऐसी अभिक्रियाएं हुई जिनमें नाभिक स्नेही आकर आक्रमण करते हैं। कुछ इम्पोर्टेंट जो नाभिक स्नेही होते हैं उनमें ऐसा होता है कि दो पॉइंट ऐसे होते हैं जो इलेक्ट्रॉन दान कर सकते हैं। इन्हें हम कहते हैं उभयधर्मिक नाभिक स्नेही, एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल। क्या है ये एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल?
इनमें एक से ज़्यादा सेंटर ऐसे होते हैं जो इलेक्ट्रॉन दान कर सकते हैं। चलिए एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। हम एग्जाम्पल लेते हैं साइनाइड का। साइनाइड में हमारे पास कार्बन है और नाइट्रोजन है। कार्बन के पास भी इलेक्ट्रॉन अधिक होता है और नाइट्रोजन के पास भी। जब आक्रमण करते समय कार्बन अगर एल्किल ग्रुप को इलेक्ट्रॉन दे रहा है, वहाँ पे कार्बन जुड़ रहा है, तब इस समय हमें जो उत्पाद मिलेगा हम इसे कहेंगे एल्किल साइनाइड। वहीं दूसरी तरफ यहाँ नाइट्रोजन भी है जिसके पास बहुत अधिक इलेक्ट्रॉन है, तो जब नाइट्रोजन हमारे एल्किल ग्रुप के साथ जुड़ता है, वहाँ आक्रमण करता है और बंध का निर्माण कर रहा है, तो इस समय उत्पाद का नाम हो जाएगा आइसोसाइनाइड। तो ऐसे न्यूक्लियोफाइल जिनमें दो सेंटर होते हैं उन्हें हम एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल या उभयधर्मी नाभिक स्नेही कहते हैं। एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम, चलिए NO2। NO2 में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन दोनों ही इलेक्ट्रॉन दान करते हैं। तो जब नाइट्रोजन हमारे एल्किल ग्रुप के साथ जुड़ता है तब उत्पाद बनेगा नाइट्रो एल्केन। वहीं अगर ऑक्सीजन हमारे एल्किल ग्रुप के साथ जुड़ता है और ऑक्सीजन की तरफ से इलेक्ट्रॉन दिया जा रहा है, तब जो कंपाउंड बनेगा वो होगा एल्काइल नाइट्राइड। तो इस प्रकार हमने देखा न्यूक्लियोफाइल भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं। अब बात चल रही थी कि SN1 और SN2 mechanism क्या है, इसकी क्रियाविधि को पूरा अच्छे से हमें समझना है। तो इसके लिए आइए आगे देखें। मैकेनिज्म को अच्छे से समझने के लिए आ, कुछ एक कॉन्सेप्ट हमें ध्यान में रखना है। जब भी रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं, ये तो हमें क्लियर है कि कुछ बंध टूटते हैं तो कुछ नए बंध वहां पे बनते हैं। तो यहाँ बंध कहाँ टूटे थे? हमारा हैलोजन जो है, जो कि लिविंग ग्रुप है, निर्मोची समूह, जो यहाँ से जाएगा, एक यहाँ चेंज होगा कि पहले यहाँ पे बंध टूटेंगे। दूसरा चेंज कब होगा? जब नाभिक स्नेही आएगा, तो नाभिक स्नेही आकर जब कार्बन पे अटैक करेगा वहां पे बंध का निर्माण होगा। तो ये दो बेसिक चेंज हमको ध्यान रखना है कि जब हम मैकेनिज्म पे आगे जाएंगे हमें बहुत काम आएगा। तो चलिए मैकेनिज्म पे बात करते हैं SN1। जैसे हमने देखा कि SN1 नाभिक स्नेही अभिक्रिया है जिसमें केवल एक क्रियाकारक जो है वो अभिक्रिया की दर को प्रभावित करता है। अब ये हम कैसे समझेंगे कि कौन सा क्रियाकारक कैसे अभिक्रिया की गति को प्रभावित करता है? चलिए इसे थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। चलिए इसके लिए देखें कि जो SN1 अभिक्रिया है ये दो स्टेप में होती है।
यहाँ आप कंफ्यूज नहीं होंगे। एस एन वन में जो वन है ये एकाण्विक अभिक्रिया के लिए है और हम बात कर रहे हैं स्टेप की। तो ये अभिक्रिया दो स्टेप में होती है। पहले स्टेप में क्या होगा, चले देखें। देखिए क्या होता है, पहले स्टेप में बंध टूटते हैं, बंध के टूटने से वहां से हैलोजन जो है वो बाहर निकल रहे हैं, कुछ इस प्रकार। यहाँ बंध टूटा और हमारा हैलोजन बाहर निकलता है। जब हैलोजन बाहर निकलता है तो ये क्या करता है, अपने इलेक्ट्रॉन जो उनके साझे के इलेक्ट्रॉनों को लेकर वहां से बाहर निकलता है, जिसके कारण हैलोजन्स के ऊपर तो ऋण आवेश है, पर हमारा जो कार्बन है उसके ऊपर धन आवेश आ जाता है। अब ये कार्बन जो है जिस पे धन आवेश है, इसे हम क्या कहेंगे, कार्ब कैटायन। तो ये कार्ब कैटायन का निर्माण होता है पहले स्टेप में। अगर आप ध्यान दे रहे हैं तो देखिए यहाँ पे तीर का निशान, ये तीर का निशान जो है उत्क्रमणीय अभिक्रिया के लिए है। ये हमारी अभिक्रिया उत्क्रमणीय है, दोनों दिशा में जाएगी, क्रियाकारक से क्रियाफल और क्रियाफल से वापस क्रियाकारक की ओर। ये स्टेप काफी स्लो होता है। मंद गति के होने के कारण ही यही हमारी पूरी अभिक्रिया की दर का निर्धारण करेगा। चलिए इसे और अच्छे से समझें। मान लीजिए आपके क्लास में एक रेस हो रही है, रेस में सभी बच्चों ने भाग लिया है, तो वो रेस जो है आप जीतेंगे या नहीं ये निर्भर करता है आपकी क्लास के सबसे स्लो आने वाले बच्चे पे, क्योंकि जो सबसे फास्ट आया है वो तो जल्दी जल्दी जाकर क्या किया उसने, अपनी रेस कंप्लीट कर ली, पर पूरी रेस जो है इसका नतीजा उस बच्चे पे डिपेंड करता है जो सबसे स्लो होता है। तो वैसे ही अभिक्रिया की जो दर होती है वो उस स्टेप पे निर्भर करती है जो सबसे स्लो होती है। तो यहाँ दो स्टेप में से आपका जो पहला स्टेप है ये सबसे स्लो स्टेप है और इसी स्लो स्टेप के कारण अभिक्रिया की दर इस पहले स्टेप पे निर्भर करती है। ये तो हुआ क्लियर। अब देखिए यहाँ पे पहले स्टेप में हमारे पास कितने अभिकर्मक भाग ले रहे हैं। यहाँ पे केवल हमारा एल्किल हैलाइड भाग ले रहा है, तो इन केवल एक अभिकर्मक होने के कारण ये कैसी हुई, एकाण्विक अभिक्रिया हुई, इसीलिए हमने यहाँ पे लिखा है एस एन वन। अब ये बिल्कुल क्लियर हो गया कि एस एन वन हम क्यों लिखते हैं।
अब देखिए कि पहले स्टेप में तो हमारे पास कार्बोकैटायन बन गया, दूसरे स्टेप में क्या होगा? दूसरे स्टेप में न्यूक्लियोफाइल आकर आक्रमण करता है। तो अब कार्बोकैटायन पर न्यूक्लियोफाइल आकर आक्रमण करता है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, जो कार्बोकैटायन है ये समतल होते हैं। कार्बोकैटायन समतल होने के कारण न्यूक्लियोफाइल लेफ्ट से भी और राइट से भी आकर आक्रमण कर सकता है। इसे हम आगे चर्चा करेंगे। तो न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे आकर आक्रमण करता है और जैसे ही न्यूक्लियोफाइल आक्रमण करता है हमारी अभिक्रिया पूरी हो जाती है। तो हमने ये जान लिया कि एस एन वन अभिक्रिया जो है वो दो स्टेप में होती है, पर इस पूरी अभिक्रिया के लिए दर निर्धारित करने का स्टेप जो होता है पहला स्टेप है, क्योंकि वो स्लो स्टेप होता है। अब आपने ध्यान दिया होगा कि इस प्रकार की जो अभिक्रिया होती है वो प्रोटिक विलायक में अच्छे से होती है। क्या होते हैं ये प्रोटिक विलायक? ऐसे विलायक जो प्रोटॉन देते हैं, H plus देते हैं, इन्हें हम कहते हैं प्रोटिक विलायक। क्या-क्या हो सकते हैं ये? ये हो सकता है जल, क्योंकि जल जब भी हमें जरूरत होगी आसानी से H plus दे देता है। ये हो सकते हैं हमारे अल्कोहल ROH, क्योंकि जब हमें इससे भी जरूरत होगी तो ये हमें आसानी से H plus देगा। तो ऐसी अभिक्रिया इनमें बहुत आसानी से होती है। आप पूरा चैप्टर समझ रहे होंगे तो आपके मन में ये प्रश्न आ रहा होगा कि जब अभिक्रिया होनी थी, न्यूक्लियोफाइल आकर आक्रमण करना था, तो ये अभिक्रिया दो स्टेप में क्यों हो रही है, एक ही बार में क्यों नहीं हो गई? तो चलिए इसका आंसर ढूंढें। अभिक्रिया एक ही बार में इसलिए नहीं हुई क्योंकि हमारा जो कार्बन है जो बदल गया कार्बोकैटायन में, वो कवर था तीन तरफ से हाइड्रोजन से और एक तरफ से हैलोजन्स पे। तो न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे आकर डायरेक्ट आक्रमण नहीं कर पा रहा था क्योंकि वो ढका हुआ था। हमको क्या करना था कि इस कार्बन को एक्सपोज करना था। हम क्या करते हैं, हाइड्रोजन को या फिर हैलोजन्स को वहां से हटाते जाते हैं ताकि आक्रमण आसान हो। तो इसलिए यह अभिक्रिया क्या हुई, दो स्टेप में हुई। पहले स्टेप में हैलोजन हटता है जिससे जो कार्बन है वो एक्सपोज हो सके ताकि उसमें न्यूक्लियोफाइल आकर आक्रमण कर सके।
अब यहाँ पे देखिए प्रोटिक विलायक का काम। प्रोटिक विलायक क्या करता है, ये हमारे हैलोजन्स को लेकर जाता है, क्योंकि हैलोजन्स को लेकर जाने के लिए भी तो कोई चाहिए। तो हैलोजन्स को लेने कौन आते हैं? H plus proton आते हैं। प्रोटॉन हैलोजन्स के साथ रिएक्शन करते हैं और उसे वहां से हटा देते हैं। जैसे ही हैलोजन हटता है, हमारे कार्बन के ऊपर जो धन आवेश है वो एक्सपोज हो जाता है और जिससे आसानी से वहां पे नाभिक स्नेही आक्रमण कर सकता है। तो अब क्लियर हो गया होगा कि एस एन वन में प्रोटिक विलायक का क्या कार्य है, कौन सा स्टेप जो है वो अभिक्रिया की दर का निर्धारण करता है और साथ ही साथ एक हमने जो लिखा उसका क्या महत्व है। यहाँ पूरी अभिक्रिया की जो दर है वो केवल केवल हमारे एल्काइल हैलाइड की सांद्रता पर निर्भर करती है। यहाँ नाभिक स्नेही की सांद्रता अभिक्रिया की दर को प्रभावित नहीं करती है, इसलिए ये हमारा एस एन वन अभिक्रिया कहलाती है।